हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे tata motors के शेयर प्राइस पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में क्वार्टर फोर के रिजल्ट अच्छे आने के बाद भी अच्छी खासी गिरावट आपको देखने को मिली है। क्या ये फ्रेश बाइंग का अच्छा मोमेंट है या फिर इससे हमें प्रॉफिट हो रहा हो तो प्रॉफिट बुक कर ले, लॉस हो रहा तो लॉस बुक कर ले, क्या करना चाहिए? ये बहुत सारी बातें आपके माइंड में चल रही होंगी, वो सारी चीज़ें आज इस वीडियो में मैं कवर करने वाली हूँ। वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, वीडियो को पूरा जरूर देखना। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट करिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। जैसे कि फ्रेंड्स मैंने आपको बताया कि क्वार्टरली रिजल्ट अच्छे आए थे, फिर भी आपको स्टॉक में गिरावट देखने को मिली है। तो भाई गिरावट देखने को मिली है तो आप एक चीज़ समझ लो, किसी भी अच्छे स्टॉक में गिरावट आपको देखने को मिले तो आप उससे एक मौका समझा करें और कुछ क्वांटिटी अपने पोर्टफोलियो में ऐड आप किया करें। अब हम समझते हैं कि क्या इसमें से आपको प्रॉफिट या लॉस बुक करके निकलना चाहिए या नहीं। देखो, अगर आपको प्रॉफिट हो रहा है तो भी आप इसे होल्ड करके रखिए और लॉस हो रहा है तो भी आप इसे होल्ड करके रखिए। आने वाले टाइम में अच्छे रिटर्न ये देने वाली है। और कहाँ पे आपको निकलना है वो मैं आपको स्टॉप लॉस एक बार बता देती हूँ। यहाँ पे मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि यहाँ पे एक जोन है, इस जोन का अगर ये ब्रेक डाउन कर देती है तो आप निकल जाना। वही बात आज मैं कह रही हूँ। यहाँ पे देखो, जो ये हमारी थी ट्रेंड लाइन और ये सपोर्ट लाइन, ये 920 का है। अगर इसका ब्रेकडाउन करता है तो आप निकल सकते हो, स्टॉप लॉस इतना आप लगा सकते हो अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट आपने नहीं किया है तो। अगर आपने लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट किया है तो आप कुछ क्वांटिटी अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते रहिए। जैसे स्टॉक डाउन आए तो कुछ क्वांटिटी अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते रहिए, क्योंकि tata motors का स्टॉक आने वाले टाइम में अच्छे रिटर्न यहाँ पे देने वाला है। सपोर्ट मैंने आपको बता दिया है, नेक्स्ट सपोर्ट और बता देती हूँ, 826 का बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। और ऊपर के लेवल की बात करें तो 1005 का एक रेजिस्टेंस है। उसके बाद सेकंड है हमारा 1064 का। ये सभी लेवल इंपॉर्टेंट लेवल हैं, इन पे आप नज़र बना के रख सकते हो और भाई अपनी पोजीशन को होल्ड रखिए, आने वाले टाइम में अच्छे रिटर्न ये स्टॉक देने वाला है। लेकिन मैं आपको बता भी दूं कि इस वीडियो का motive only for education purpose है। मैं किसी को पर्सनल रिकमेंड नहीं करती कि आप स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो।